Hello students, welcome to MathGate. In this video we will discuss cards based questions from the probability segment. हम discuss करेंगे cards based question को एक example लेके हम start करेंगे, but before starting the example और before starting the question हम इसका concept समझ देते हैं, cards है क्या और कैसे हम इनके types को discuss करते हैं, तो there are total अगर हम बात करें students एक pack of card में और in a one pack of card there are 52 cards as we all know in a pack of card there are 52 cards 52 cards मारे पास होते हैं एक pack के अंदर और उन 52 cards में color कितने होते हैं two colors कौन-कौन सा red और black तो there are two colors card that is red or second one is black या तो red color के cards होते हैं या फिर black color के card होते हैं तो color हमारे पास हमेश्चा 2 ही होता है कई हम में से बहुत चारे students confused होते हैं आप से अगर यह पूछा जाए कि total 52 cards में से कितने cards हैं जो red होंगे तो red कितने हो जाएंगे अगर total 52 है हम बोल रहे हैं सिफ दो ही तरके cards होते हैं या तो red या तो black तो red कितने हो गए 26 cards होगे तो it means there are out of 52 there are 26 cards are red 26 cards ऐसे हैं जो red होंगे और same black cards भी कितने होंगे हमारे पास 26 cards होंगे जो black होने वाले हैं ओके तो 52 में से 26 red हो गए 26 black हो गए अब बात करें types कितने होते हैं total 4 types के cards होते हैं हम सब जानते हैं अच्छे से 4 types के cards होते हैं हमारे पास में उसमें से 2 red में होते हैं और 2 भी black में होते हैं हाट, डाइमंड, स्पैड and क्लब, हाट, डाइमंड, स्पैड and क्लब, तो देरां four types of cards, हाट, डाइमंड, स्पैड and क्लब, हाट और डाइमंड दोनों किसमें होते हैं, red color के होते हैं, और स्पैड और क्लब दोनों किसमें होते हैं, black color के होते हैं, राइट, अब बात करें, तो इसे 13 cards हो गए, तो 13 cards हमारे पास heart वाले होते हैं, और diamond वाले कितने होते हैं, diamond वाले भी 13 cards होते हैं, same, similarly अगर 26 cards black में हैं, तो spade और club में कितने cards हो जाएंगे, 13, 13, तो 13 cards होते हैं हमारे पास students, spade में, और 13 cards ही होते हैं, club में, alright, तो देरा total 52 cards होते हैं, auto 52 हम जानते हैं, red color होते हैं 26 black कलुकी कार्द होते हैं 26 okay और होता है 13 कार्ड diamond होते हैं 13 कार्ड तो नहीं से पूछा जाए कि ताइपस कितरे हैं तो 52 कार्ड के अंदर या इने pack of car there are four types of cars okay आप अगेर आप समझ सकते हैं इनमें 2 इदर के कार्ज होते हैं एक होता है नंबर कार्ज एक होता है फेस कार्ड एक होता है नंबर कार्ज और एक होता है फेस कार्ड नंबर कार्ज मतलब जिन कार्ज पर नंबर लिखे होए रहते हैं नंबर किस किस पर लिखे होते हैं टू से लेकर टैन तक तो टू से लेकर टैन तक में कित अगर टोटल number cards की बात की जाएगी तो आप 9 into 4 कर सकते हैं, that is equals to 36 number cards होते हैं, किस में से 52 में से 36 number cards होते हैं, right, अब बात करें face cards, face cards कौन-कौन से होते हैं, जिस पे king बना हो, या queen बनी हो, या फिर jack बना हो, face card मीज जिन पे face बनावा है, तो king, queen and jack, these are called face cards, ये face card हो गए, ठीक pad में भी 3 और club में भी 3 है, right, तो 3 into 4 कितने होगे हमारे पास, 12 face card होते हैं, okay, अब बात करें, अब बहुत सारे students के mind में आता है, कि में king, queen and jack, तीनों अगर face card में हैं, तो ace कहां आता है, ace face card में नहीं आता क्या, जी नहीं, जो ace रह जाता है, that is called highest value card, और honor card, इसको हम बोलते ह है, highest value card, या फिर honor card, जो ace है, वो कहलाता है, highest value card, okay, तो ace face card में नहीं है, लेकिन highest value card में है, और अलग-अलग books में लिखावा होता है, कि highest value card के जरगे honor card भी लिखावा हो सकता है, right, तो both are there, same thing, तो बात करें, total हमारे पास 52 cards होते हैं, 52 cards में से color है, 2 red and black, red and black means 26, 26 each है, उसमें red color की two types होते हैं, कौन सा diamond or heart, black color की two types है, spread or club, और हर एक के कितने cards होते हैं, 13 cards, okay students, तो यह है basic information, किसकी cards की अब आजाते हैं, एक example पे, देखिए, example हमारे सामने है, one card is drawn at random, from the well-shuffled pack of 52 cards, what is the probability of picking a black card, आपको बोल रहा है, out of 52 cards, मुझे एक card को drawn करना है, और वो card क्या हो, what is the probability of picking a black card, उसे बोला है black card, हम जानते हैं, total कितने colors होते हैं, two colors होते हैं, या तो red होता है, या तो black होता है, तो black card मुझे चाहिए, या black card में spread भी हो सकता है, black card के अंदर, club भी हो सकता है, तो that is not identified, आपको नहीं करना है, spread है या club है, आपको इतना सा बताना है, कि black card कितने आ सक होता है, मतलब total आपको जो cards given है, 52, उसमें से आप एक card drawn करें, और वो card black हो जाए, उसकी probability क्या है, okay, तो हम जानते हैं, अभी हमने discuss क्या है, black cards केते होते हैं, 26 होते हैं, तो after 26 हम जानते है, probability की basic defined से, probability is nothing but favorable by total, probability is nothing but favorable by total, what is favorable, favorable means जिस event के हम बात कर रहे है, उसके favor में जो को हो और total means जिस event के हम बात कर रहे हैं, उसके लिए total number जो आग हो रहे हैं, या total number of outcomes या sample space जो given है, okay, तो बात कर रहे हैं, पे picking a black card, तो black card means favorable cases, कितने होगे हमारे पास, 26 होगे, अगर ये question, black ना होगे red होता, तो भी 26 बन जाता favorable, तो हम जानते हैं, या पे favorable तो बन गया 26, अब उ selection, selection means combination, 26C1 आप ऐसा भी लिख सकते हैं इसको, या और you can write direct 26, क्योंकि हम जानते हैं, 26C1 is equals to what, 26 itself, इसलिए हम इसको क्या लिखते हैं, 26 ही लिखते हैं, okay, तो आप 26C1 भी लिख सकते हैं, या 26 भी लिख सकते हैं, या 26 भी लिख सकते हैं, तो total minimally बन गया, favorable cases 26C1, और that is 26, ठी मैं एक बाद 26C1 लिख देती हूं, फिर बात करें, total number of outcome, total कितने cards given हैं, आपको 52 cards given है, 52 में से आपको कितने card round करना हैं, only one, तो यह बनने वाला है, 52C1, तो यह बन जाएगा, student, 26C1, that is 26, 52C1, that is 52, तो 26 by 52, that is equals to कितना हो गया, 1 by 2, are you getting my point, बहुत easy सा concept है, कुछ भी नहीं कर आपको इसके अंदर, black card बोल रहा है, आपको 52 cards में से आपको एक card down करना है, और वो black color का हो, यह question अगर red color के लिए होता, तब भी हमारा यह answer होता, क्या बनने वाला है, black and red, दोनों में से कुछ भी ने लिजे, 26C जाहिए, तो probability होती है, basic, favorable number of favorable cases divided by total number of outcome, what is favorable cases, for picking a black card, black card क्या है, हमारे पास में, 26C है, तो 26 में से एक चाहिए, मुझे तो 26C1, जब कभी भी selection की बात होगे, तह हम यूज करते है, combination, इसलिए मैं नहीं आपे, combination यूज किया है, okay, तो 26C1 that is equals to 26, okay, out of, आपको कितने में से लेना है, total number of outcome क्या है, या, favorable cases के बाद में, अगर sample space की बात करें है, तो sample space क्या है, इसका, 52 cards है, तो sample space बन जाएगा, 52 में से कितने cards लेने है, only one, तो 52C1, that is equals to कितना बन गया, 52, तो 26 by 52, या, आप इसको कर सकते है, one by two,